ram mandir से जुड़े रोचक तथ्य। एक, मंदिर से कुछ दूरी पर जमीन में टाइम कैप्सूल दबाया जाएगा, जिससे कि अगर सालों बाद मंदिर के बारे में कुछ जानकारी लेना हो तो ली जा सकती है। दो, मंदिर को उन ईंटों से बनाया जाएगा जिनके ऊपर श्री राम नाम अंकित है। इन ईंटों के उपयोग के बीच उनमें से कुछ तीस वर्षों से अधिक समय से उपयोग में नहीं आ रही हैं। इन पुरानी ईंटों का एक और नाम भी है जिसे रामशिला कहा जाता है। थ्री, मंदिर का निर्माण प्राचीन पद्धति से किया जाएगा, इसलिए मंदिर में कहीं भी स्टील या लोहे का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। चार, सोमपुरा आर्किटेक्ट ने मंदिर का डिजाइन बनाया है। सोमपुरा का यह परिवार हजारों सालों से मंदिर और भवन निर्माण में पारंगत है। पांच, कर्नाटक की अंजनी नामक पहाड़ी, जहां पर भगवान हनुमान का जन्म स्थान बताया गया है, वहां से पत्थर लाकर मंदिर निर्माण में सहयोग किया जाएगा। सिक्स, तो बाईस सौ से अधिक स्थानों से मिट्टी एकत्रित करके मंदिर में लाई जाएगी। सेवन, देश के अलग-अलग नदियों का पानी भी इस्तेमाल किया जाएगा तथा कुछ स्वच्छ कुंडों का पानी इस्तेमाल किया जाएगा। आठ, भारत से लोग मंदिर निर्माण में सहयोग करेंगे और पूरे भारत से सोने और चांदी की ईंटें मंदिर निर्माण के लिए आई हैं। नाइन, पूरे मंदिर को वास्तुशास्त्र को ध्यान रखते हुए बनाया गया है। टेन, भगवान राम के अलावा भी कई देवी देवताओं की मूर्तियां मंदिर में स्थापित की जाएगी। इलेवन, एक बार में सिर्फ मंदिर भवन में दस हजार से अधिक श्रद्धालु समाहित होकर रामलला के दर्शन कर पाएंगे। ट्वेल्व, ram mandir दो मंजिला बनेगा, जिसकी ऊंचाई 128 फीट, लंबाई दो सौ अड़सठ फीट और चौड़ाई 140 फीट है। मंदिर के भूतल पर आसपास के डिजाइन में भगवान राम की कहानी, उनके जन्म और उनके बचपन को दर्शाया जाएगा। थर्टीन, ram mandir पूरी तरह से पत्थरों से बनाया जाएगा। मंदिर के निर्माण में स्टील या लोहे का उपयोग नहीं किया जाएगा। यहां तक कि निर्माण परियोजना के पर्यवेक्षक अनुभाई सोमपुरा ने घोषणा की कि लोहे के बजाय तांबा, सफेद सीमेंट और लकड़ी जैसे अन्य तत्वों का उपयोग किया जाएगा। फोर्टीन, भूकंप के लिहाज से uttarpradesh संवेदनशील जोन फोर में आता है, मगर ahyodhya समेत अवध का यह हिस्सा जोन थ्री में है। बाकी हिस्से की अपेक्षा खतरा यहां कुछ कम है, इसीलिए ram mandir को रिएक्टर स्केल मापन पर आठ से दस तक का भूकंप सहने लायक बनाया जाएगा। फिफ्टीन, ahyodhya। ram mandir के निर्माण के बारे में सबसे दिलचस्प तथ्यों में से एक नींव का लेआउट है, जिसे सियासत क्षेत्रों से आई पवित्र मिट्टी का उपयोग करके बनाया गया है। उदाहरण के लिए झांसी, बिठूरी, यमुनोत्री, हल्दी घाटी, चित्तौड़गढ़, शिवाजी का किला, स्वर्ण मंदिर और कई अन्य पवित्र स्थान इसकी नींव में योगदान करते हैं।